Hello friends, kitchen magic by Sushma में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ खीर बनाने का परफेक्ट तरीका, एकदम रबड़ीदार शाही खीर, वो भी मेजरमेंट के साथ हम बनाएंगे। तो चलिए मिलके बनाते हैं। तो मैंने लिया है एक लीटर दूध, मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। तो खीर के लिए फुल क्रीम दूध ही ज़्यादा बेस्ट रहता है। भैंस का दूध लिया है, आप गाय का भी ले सकते हैं। और मैं छोटा गिलास से एक गिलास चावल लिया है। तो हम मेजरमेंट के साथ बनाने वाले हैं। तो आप किसी भी बर्तन से, कटोरी, कप, गिलास से आप मेजरमेंट कर सकते हैं। आप इस रेसिपी को अगर फॉलो करेंगे स्टेप बाय स्टेप और मेजरमेंट सही से डालेंगे तो आप देखेंगे आपका खीर कितना लाजवाब और टेस्टी बना है। तो देखिए, अब मैंने दूध को गैस पे चढ़ा दिया है और पाँच मिनट तक, मतलब जब तक पूरा उबाल आ जाए तब तक हम फास्ट ही रखेंगे लो, उसके बाद हम कम कर देंगे। तो अभी दूध उबल चुका है तो लो कम कर दिया है। और दो तिहाई तक दूध को हमें पहले जला लेना है, फिर हम उसमें चावल डालने वाले हैं। जब तक अपना दूध जल रहा है तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है एक गिलास चावल लिया था, तो मैंने एक गिलास चीनी लिया है। आप जिस भी बर्तन से चावल लेंगे उतना ही चीनी डालना है। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अपने को चाहिए इलायची पाउडर, मिल्क मेड, काजू, बादाम, किशमिश, ड्राई फ्रूट्स आप एक अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जो भी डालना चाहें। तो फ्रेंड्स, जो भी लोग आप लोग मेरे पेज पे नए जुड़े हैं वो प्लीज़ फटाक से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि मेरा हर नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहले पहुंचे। और जो पहले से जुड़े हैं वो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you. तो देखिए, ड्राई फ्रूट्स हम ले लिए हैं। अब दो चम्मच ये नारियल का पाउडर हम डाल रहे हैं। और दूध भी इधर अच्छे से पक चुका है। तो अब हम केसर वाला खीर बनाने वाले हैं। तो एक कटोरी में थोड़ा दूध निकाल के, आधा कप करीब दूध निकाल के उसमें हम थोड़ा केसर डाल देंगे। केसर डायरेक्ट नहीं डालना चाहिए, केसर थोड़े देर के लिए इसमें हम फूलने के लिए छोड़ देंगे, केसर बाद में डालेंगे। और दूध को थोड़ा और अपने को जलाना है। तो देखिए, दस से पंद्रह मिनट हो चुका है लौ कम करके दूध पकाते हुए। तो अब हम चावल डाल देंगे और लौ कम करके ही हमें इसे पकाना है। और बीच-बीच में चलाते रहिएगा, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। तो पाँच मिनट बाद हम उसमें चीनी डाल देंगे और फिर चलाते रहेंगे।
तो बहुत ही ये ना बहुत ही अच्छा टेस्ट बनता है। आप लोग इसी रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और कमेंट में बताएंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। अब इसमें केसर डाल दिया है। केसर धीरे धीरे अपना कलर छोड़ेगा तो बहुत ही ज़्यादा ये कलरफुल होगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो देखिए लो कम करके अगर आप बनाएंगे फ्रेंड्स तो इसमें ऊपर जो मलाई जमती जाती है उसको साइड कीजिएगा और फिर छलनी के सहायता से उस मलाई को अगले बार में निकालते रहेंगे तो अपना खीर एकदम ही रबड़ीदार खीर बनेगी। तो अब हम डाल दिए हैं नारियल का बुरादा। तो देखिए खीर का कितना अच्छा कलर आया है। तो अभी और लो कम करके ही इसे पकाना है और चारों साइड से देखिए हम दिखा रहे हैं, ऐसे ही मलाई को चारों साइड से निकालते जाना है। तो खीर अपने आप ही रबड़ीदार खीर बनती जाएगी। अब इसमें हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, काजू, किशमिश, बादाम जो भी आप अपने अकॉर्डिंग डालना चाहे वो डाल देंगे और ढक के दस मिनट के लिए हम छोड़ देंगे, उसके बाद सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स आप ये रेसिपी अगर इस मेजरमेंट के साथ बनाएंगे तो आपको खीर बनाने में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा। नहीं तो होता है कभी-कभी मीठा कम ज़्यादा ऐसे हो जाता है, लेकिन आप स्टेप बाय स्टेप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपका खीर एकदम परफेक्ट और रबड़ीदार बनेगी। तो आप लोग भी खीर बना के मुंह मीठा कीजिए और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।